जीवमजीवन्दव्वं जिणवरवसहेण जैणणे दिट्ठं देविन्द विन्द वन्दं वंदे तंसवदा सिरसा। द्रव्य संग्रह में सात तत्व नौ पदार्थों को अपन जान रहे हैं। कल संवर का प्रकरण था। आचार्य अकलंक देव ने कि जैसे कोई नगर में अच्छी तरह से चारों ओर से कोटा हो, दरवाजे बंद हो, तो वह नगर शत्रुओं के लिए अगम्य हो जाता है, यानी उसको वो प्राप्त नहीं कर पाते। तो वहाँ द्वार जो है वो भाव संवर का प्रतीक है और शत्रु उसमें प्रवेश नहीं कर पाते, वो द्रव्य संवर का प्रतीक है। जहाँ हर्ष विषाद के परिणाम होते हैं वो कर्मों को बुलाते हैं, और जो हर्ष विषाद से ऊपर उठ जाते हैं वो वहाँ पर भाव संवर करने वाले होते हैं। सुगनचंद सेठ दिल्ली के नादिर शाह ने दिल्ली को जीत लिया था और सैनिक घरों में लूटने के लिए पहुँच रहे थे। सुगनचंद सेठ के यहाँ पर जब एक लुटेरों का दल पहुँचा तो बाकी सारे लोग तो घबरा रहे थे, लेकिन इन्होंने उनको बड़े आदर के साथ में बुलाया, आइए आइए, और ये सारी सामग्री रखी है। देख करके वो लुटेरे सैनिक वहाँ पर दंग रह गए कि बाकी सारे लोग तो बिल्कुल थरथर कांपते हैं दौलत छोड़ने में, और ये बिल्कुल बुला करके दे रहे हैं और बल्कि तिजोरी से निकाल करके बाहर रख रखे हैं सजा करके। पूछा उन्होंने तो उन्होंने कहा कि ये तो पुण्य की दासी होती है, अभी पुण्य नहीं है, जा रही है, पुण्य आएगा तो फिर प्राप्त हो जाएगी। तब उस लुटेरों में जो उनका मुखिया था वो समझा कि वास्तव में तो लक्ष्मीपति यही है, इसको छोड़ने में इसके लिए कोई भी कष्ट नहीं हो रहा है, ऐसे व्यक्ति की दौलत नहीं लेना चाहिए, नहीं चुराना चाहिए। और एक व्यक्ति को वहाँ पर तैनात करके चला गया कि जब तक ये लूटपाट चल रही है तब तक तुम यहीं रहना, तुम्हारे लिए अच्छा हिस्सा मिलेगा, लेकिन इसके घर में कोई चोरी ना कर सके। तो ऐसे भी जो है परिणामों के माध्यम से वहाँ संवर हुआ, वो लूटने में सफल नहीं हो पाए। उन भावों परिणामों का प्रभाव अपन इस प्रकार से द्रव्य और भाव संवर के रूप में भी ले सकते हैं। भाव और द्रव्य संवर को समझा था, अब भाव संवर के भेद यहाँ पर बतला रहे हैं पैंतीसवीं गाथा में। वद समिधि गुत्तियो धम्माणु पेहा परिसह जयो य चारितम बहुभेया णायवा भाव संवर विशेषा।
जिन भावों से संवर होता है उन भावों के लिए यहाँ पर व्रत, समिति, गुप्ति, धर्म, अनुप्रेक्षा, परिषज और या से चा यानी और बहुभेया चारित्रम, बहुत प्रकार वाला चारित्र, ये सभी भाव संवर विशेषाणायब्बा, ये भाव संवर के भेद जानना चाहिए। तत्वार्थ सूत्र में नवे अध्याय में भी सूत्र में सबसे पहले गुप्ति समिति से वहाँ पर प्रारंभ किया है। जब रचना की जाती है तो वहाँ पर रचना में आगे पीछे काव्य में हो जाता है। गद्य में तो आप सीधा लिख दो क्योंकि उसमें लय की बात नहीं रहती है, लेकिन जहाँ पद्य होता है वहाँ पर लय बनाने के लिए आगे पीछे भी कर सकते हैं। तो सबसे मुख्य गुप्ति होती है, उसके बाद में समिति और संवर जो होता है वो जब किया जाता है तो उनमें इस प्रकार के भाव भी वहाँ पर, यहाँ पर उन क्रियाओं को करेंगे, लेकिन वो अंदर से भाव के माध्यम से वो क्रियाएं होंगी, इसलिए उनका भी यहाँ पर वर्णन किया गया है। जहाँ जितना इंद्रिय कषाय संज्ञाओं को निग्रह करते हैं उतना पाप का जो है आश्रव रुकता है, यानी पाप का संवर होता है। छिद्र है जिसके माध्यम से पाप आ रहा था उसको बंद कर लिया, अब इसके माध्यम से पाप का संवर तो हो गया लेकिन पुण्य का संवर नहीं होता, बल्कि इन क्रियाओं को करने पर पुण्य और ज़्यादा आता है। बृहद द्रव्य संग्रह में जो टीका है वहाँ पर ब्रह्मदेव सूरी ने कहा है कि शुभोपयोग जो है पाप का संवर करने वाला होता है। शुभोपयोग के माध्यम से पुण्य का आश्रय भी होता है, पाप का संवर भी होता है और पाप की निर्जरा भी होती है। लेकिन जो शुद्धोपयोग होता है वो पाप पुण्य दोनों के संवर का कारण मानते हैं, क्योंकि जो क्रियाएं की जाती हैं उनमें पुण्य का आश्रव अवश्य होता है। लेकिन यहाँ पर भी ऊपर ऊपर के गुणस्थानों में पुण्य विशेष अनुभाग के साथ बंधता है, लेकिन फिर भी जितना पुण्य का क्रियाओं के माध्यम से बंध होता है उतना बंध वहाँ पर नहीं होता। इस दृष्टि से वहाँ पर पूर्ण जो है संवर कहा जा सकता है। सबसे पहले यहाँ पर व्रतों के बारे में अपन देख लें, क्योंकि व्रत का वर्णन लिखा है। तो व्रतों में अणुव्रतों को और महाव्रतों को धारण किया जाता है। अणुव्रत को धारण करना, प्रतिमाओं को धारण करना लोगों के लिए बहुत कठिन सा लगता है, लेकिन आजकल बहुत सारे व्रती बन रहे हैं, बहुत व्रतियों की संख्या वृद्धि को प्राप्त हो रही है। अभी कुंडलपुर महोत्सव में गए थे, वहाँ पर बहुत सारे व्रती आए और उन्होंने वहाँ पर जो प्रतिक्रमण पढ़ते हैं उसमें Shri Gyan Vidya के माध्यम से उनके लिए सहायता मिली, तो वो वहाँ पर कृतज्ञता ज्ञापन करने आए थे कि हमको लगता था कि कभी भी हम प्रतिक्रमण पाठ पढ़ नहीं पाएंगे, सीख नहीं पाएंगे, लेकिन आपके माध्यम से हम सीख गए। वैसे इसमें मूल कारण जो है मुनि श्री निर्वेक सागर जी हैं, उन्होंने हमसे कहा था कि आप इस प्रतिक्रमण को बना करके इसमें डलवा दें। तो वृत्ति बहुत सारे बन रहे हैं और आजकल एक पानी का जो स्टोर करने का टाँका वाला जो सिस्टम है उसकी लोगों के लिए बहुत जानकारी हो गई। उसके माध्यम से कोई भी श्रावक प्रतिमाओं को पालन करने में समर्थ हो सकता है, क्योंकि पहले जो है कुएं की परेशानी ज़्यादा रहती थी, लेकिन टाँका के माध्यम से घर घर में अपने लिए व्यवस्था इस प्रकार से बना सकते हैं। तो उन व्रतों में जहाँ पर अणुव्रतों को लेने के लिए सबसे पहला अहिंसाणु व्रत होता है। अहिंसाणु व्रत में संकल्पी हिंसा का त्याग किया जाता है। संकल्प यानी जानबूझ करके किसी जीव को नहीं मारेंगे। घर में जो है चूहे कीड़े आदि रहते हैं, उनको भी जानबूझ करके नहीं मारेंगे, इस प्रकार का जो संकल्प रहता है। विरोधी हिंसा का त्याग नहीं है। आपके घर में कोई लूटने के लिए आ जाए तो आप उससे लड़ भी सकते हैं, उसके लिए यदि आप हिंसा भी करते हैं तो वो आपकी भूमिका में वहाँ पर आप उसका त्याग नहीं कर सकते। केवल मात्र संकल्पी हिंसा। औद्योगिक हिंसा, आरंभी हिंसा का भी त्याग आप नहीं कर सकते, उसके लिए भी नहीं कहा, लेकिन मात्र संकल्पी हिंसा को त्याग करने के लिए कहा है। और संकल्पी हिंसा का त्याग करने से अपना ही रक्षण होता है। एक कन्या ने छत्तीसगढ़ में, पायल साहू उसका नाम था, उसने चूहे मार की दवा को टमाटर के ऊपर लगा करके और भूल गई वो जिस पर दवाई लगाई थी वो स्वयं उसने अपनी सलाद में बना लिया, और जिस पर दवाई नहीं लगी थी वो जो है चूहे के लिए दे दिया। तो चूहे ने उसको खाया, उसको कुछ नहीं हुआ, लेकिन यहाँ मारने के भाव थे, स्वयं ही मरण को प्राप्त हो गई। तो ये संकल्पी हिंसा से ऊपर उठना। फिर दूसरा जो है सत्याणुव्रत होता है, ऐसा झूठ नहीं बोलना जिससे किसी के ऊपर आपत्ति आ जाए। अचौर्याणुव्रत में गिरी हुई चीज, भूली हुई चीज किसी की नहीं ग्रहण करना। जो जमीन पर गिरी हुई चीज रहती है, कहीं पर कोई नोट मिल जाए, अपन सोचो मंदिर में डाल दो, लेकिन नहीं, गिरी हुई चीज भी अपन उसके स्वामी नहीं है, उसको उठाने का अपने को अधिकार नहीं है। कई बार ऐसा हो सकता है कि आपकी दुकान पर कोई सामान को भूल जाए, अब उसका पता भी नहीं कौन था, उस समय में क्या करें अब? तो उस समय में अपने आस पड़ोस की दुकान वालों को पहले, भैया कि कोई आया था, यदि आए लौट करके तो हमारे यहाँ पर ये भूल गया है, क्योंकि ऐसा बोल देने से फिर आपको उसको लेने के भाव नहीं होंगे। तो ऐसे जो है अपने लिए अचौर्याणु व्रत का भी पालन कर सकते हैं। एक बच्चा था, पिता से पैसे मांग रहा था, पिता ने पैसे नहीं दिए, किसी दुकान के सामने उसको पड़ा हुआ मिल गया, उसने जो चीज़ें खरीदनी थी खरीद ली। पिता ने देखा, पिता ने पूछा तो उसने कहा कि हमको वहाँ दुकान के सामने मिले। उसके पिता ने उससे कहा कि ये रुपए लेके जाओ, पहले तो दे नहीं रहे थे लेकिन ये चोरी हो जाएगी, ऐसा सोच करके उन्होंने अपने लड़के के लिए दिया और कहा कि जा कर के उस दुकान वाले को दिया और उससे कह देना कि आपके यहाँ से कोई अभी निकला होगा, उसका पैसा गिर गया होगा, ये आए तो उसको दे देना। और थोड़ी देर में ऐसा हुआ, जिसका पैसा गिरा था वो वहाँ पर ढूंढता हुआ आया, उस दुकान से उसने सामान खरीदा था, उसी दुकान से पूछा तो उसको वो चीज़ मिल गई। तो इसलिए गिरी हुई चीज़ों को भी उठाना चोरी होता है। इसका भी जो है पालन करना कोई ज़्यादा कठिन नहीं है। मुख्यता से जो है दो चोरियां होती हैं, कई लोग बिजली की चोरी करते हैं, टैक्स की चोरी करते हैं। उस पर यदि अपन अपना मन बना लो तो इनसे भी अपन ऊपर उठ करके अणुव्रतों का पालन कर सकते हैं। फिर इसके बाद में चौथा होता है ब्रह्मचर्याणुव्रत। ब्रह्मचर्याणुव्रत तो सभी श्रावकों को ले ही लेना चाहिए, क्योंकि इसमें कोई बाधा नहीं। अपने पति और पति इसके अलावा जो है एक दूसरे के अलावा किसी से संबंध नहीं रखेंगे, इसका पालन करने में कोई भी बाधा नहीं है। एक कथानक पढ़ा था कि एक व्यक्ति जिसके बारे में कल भी कहा था, उसने चंदन जो है ले जा कर के सेठ के लिए दिया, सेठ ने उसको उसके बराबर सोना तोल दिया और उसको लेकर के शहर से आ रहा था और रास्ते में उसको एक वेश्या का स्थान था, उस वेश्या ने उसको बुला लिया। उसने वेश्या को वो सोना सौंप करके वेश्या ने कहा थोड़ा नहा धो करके तैयार हो जाओ। और वो छत पर जाकर के देखता है, उस समय में सूर्य अस्त हो रहा था और इधर चंद्रमा उदय को प्राप्त हो रहा था, पूर्णमासी का दिन था। उसने साधु से नियम लिया था कि मैं पूर्णमासी को ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करूंगा, लेकिन आज तो जो है पूर्णमासी है और उसने इसीलिए लिया था कि एक दिन का मैं प्रारंभ करके, क्योंकि पूर्णमासी के दिन तो चंद्रमा प्रकट रहता है, इसलिए उसमें भूल होने की वो गुंजाइश नहीं है, और वो वहाँ से बहाना करके भाग जाता है। वेश्या वो सोना को राजा के पास पहुंचाती है। राजा मुनादी करके कि किसका ये सोना है, जब घोषणा करते हैं तो वो राजा के पास आता है और राजा के पास जब उस समय में आता है तो वहाँ पर प्रशंसा की दृष्टि से जहाँ सेठ के लिए भी प्रशंसा की जाती है, लेकिन वो नीति के रूप में कि इसने नीति का पालन किया है। वेश्या के लिए भी वहाँ पर प्रशंसा की जाती है कि उसने उस धन को चाहती तो रख सकती थी, लेकिन उसने भी दूसरे का है धन लौटा दिया। और राजा ने भी उसके पास में आ गया था, उसको भी वो वहाँ पर, लेकिन वो भी नीतिवान था, उसने भी नहीं रखा। सबसे ज़्यादा प्रशंसा की उसने व्रत पालन करने के लिए, वहाँ पर धन को भी छोड़ने के लिए वो तैयार हो गया। तो ऐसी जो है एक दिन का वहाँ पर ब्रह्मचर्याणु व्रत भी उसने लिया। तो इस प्रकार से ब्रह्मचर्याणु व्रत का भी पालन कर सकते हैं। और इसके बाद में परिग्रह परिमाण व्रत।
जिसमें अपनी सीमा बना लें, सब चीज़ों की सीमा बना लें, इसमें कोई भी बाधा नहीं है। अपन जितनी सीमा बना लेंगे उससे ज़्यादा यदि अपना हो जाता है तो उसमें जो सामग्री यदि इकट्ठी होती है उसको दान कर दिया। आचार्य देशभूषण जी महाराज जयपुर की खानिया जी में वहाँ पर उपदेश दे रहे थे। एक बंगाली व्यक्ति भी प्रवचन सुनने आया था। महाराज ने सबसे एक एक से पूछ करके सबकी सीमा बनवाई। उससे पूछा तो उसने कहा कि मैं जैन नहीं हूँ। महाराज ने कहा कि समझ रहे हो ना कि इसमें अपनी सीमा बना लोगे तो उससे ज़्यादा का पाप नहीं लगेगा। उसने मन बना लिया और जैन लोगों ने देखा, उनके साथ में जो है मिलकर के उसने व्यापार किया और उन्होंने कह दिया कि फ़ायदा होगा तो आधा आधा, घाटा होगा तो हम स्वीकार करेंगे। और उसको फ़ायदा हुआ। उसने जितनी सीमा बनाई थी उससे जो है लांग गया। और महाराज भ्रमण करके दूसरी बार पुनः जब खानिया जी आए थे, वो व्यक्ति पैसे लेकर के महाराज के चरणों में पहुंच गया, उसने दान कर दिया। कहते हैं वो भी पैसा वहां पर खानिया जी में लगा हुआ है। तो ऐसे जो है सीमा बनाने से अपनी जो है ज़्यादा के प्रति जो ममत्व होता है, इच्छाएं होती हैं, वो जो है अपनी उससे दूर हो जाती हैं। एक इंद्रनंदी जी महाराज जो बने थे, उन्होंने आचार्य से पूर्व अवस्था में, गृहस्थ अवस्था में आचार्य से नियम लिया था। पुराना जमाना जब आचार्य श्री अड़सठ वगैरह में उस समय वहाँ पर थे, तो एक लाख रुपए उनके पास कभी नहीं होते थे। और उन्होंने आचार्य श्री से कि जिस दिन एक लाख रुपए हो जाएंगे मैं दीक्षा ले लूँगा। आचार्य श्री से नियम लिया और ऐसा हुआ कि छः महीने में ही उनके एक लाख रुपए हो गए। और उन्होंने जैसा संकल्प लिया था, बाद में वो इंद्रनंदी जी मुनिराज के रूप में उन्होंने दीक्षा ली। तो ऐसे संकल्प पूर्वक अपन अपनी जितनी भी चीज़ें हैं उनकी सीमा बना करके इन अणुव्रतों का पालन अपने जीवन में बहुत सहजता से कर सकते हैं। समिति जो होती है वो प्रवृत्तिगत सावधानी होती है। मुनिराज समिति का पालन करते हैं, लेकिन यथा योग्य समिति का पालन अपने लिए भी करने में पीछे नहीं रहना चाहिए। सबसे पहला है ईरिया समिति, चार हाथ जमीन देख करके चलना। जब मंदिर आते हैं आप, यदि पैरों में चप्पल ना हो तो जरूर दृष्टि नीचे रहेगी, और यदि चप्पल जूते पहन लेते हैं फिर जो है नीचे का ध्यान नहीं रहता। तो ये भी आप कर सकते हैं। जहाँ चार हाथ ज़मीन को देख करके चलते हैं तो अपना शरीर भी चार हाथ का होता है, तो इसके माध्यम से कभी कोई गिरना आदि हो जाए तो इतनी ज़मीन जहाँ पर देख ली है वहाँ पर किसी जीव का घात ना हो, ये भी उसके साथ साथ में, क्योंकि चार हाथ ही जो है अपनी काया होती है।
इसके बाद में भाषा समिति, हित मित प्रिय, हितकारी शब्दों का प्रयोग करें, मित बोलें। चर्चा करने में तो अभी राजनीति का समय है, कितना समय लोगों का निकल जाता है, कितनी ऊर्जा अपनी नष्ट हो जाती है, उस पर ध्यान नहीं देते। जहाँ महिला वर्ग भी जब कहीं रसोई की, कहीं फैशन की कोई बातों पर चर्चा करने लगे तो कितना समय बीत जाता है पता नहीं पड़ता। इसलिए अपन उस पर ध्यान दे करके हितकारी, मित और प्रिय शब्दों का, गाली के शब्दों का और ऐसे शब्द जो कि सुनने में अच्छे नहीं लगते हैं उनका प्रयोग से अपन बच सकते हैं। तो इस प्रकार से भाषा समिति, ऐषणा समिति, भोजन करते समय श्रावकों के लिए टेलीविज़न, मोबाइल आदि देख करके भोजन ना करें, ये भी उनके लिए एक प्रकार से बहुत अच्छा संकल्प हो सकता है। उसके माध्यम से भोजन पर दृष्टि रहेगी। आजकल ऐसा हो रहा है, बच्चे लोग मोबाइल देख करके, टीवी देख करके भोजन करते हैं और कई जो हैं बच्चों के लिए ऐसी समस्याएं आने लगी हैं, क्योंकि जिस समय में अपन टेलीविज़न देख रहे हैं, मोबाइल देख रहे हैं, तो उस समय भोजन पर दृष्टि ना होने के कारण भोजन को देख करके, उसकी गंध से उसको स्पर्श करके जो अपने रस निकलते थे, जो पचाने के लिए काम में आते थे, वो अब आजकल नहीं निकल रहे हैं। तो इससे अपनी हानि होती है। इसलिए भोजन के प्रति दृष्टि रख करके और देख करके भोजन करना, ये ऐषणा समिति जहाँ पर मुनिराज जो आगम के अनुसार भोजन करते हैं, अपन भी अपनी दृष्टि वहाँ पर बना सकते हैं। आदान निक्षेपण समिति, देखकर कोई चीज़ को रखना उठाना, अपन भी जहाँ पर बैठते हैं वहाँ पर भी देख करके बैठें। अपने पास में रुमाल आदि लोग रखते हैं, उसके माध्यम से परिमार्जन करके, साधु जो है पिच्छी का परिमार्जन करते हैं। अभी जो नए छुल्लक बने हैं वो कपड़े के माध्यम से ही परिमार्जन करके बैठते हैं। अपन लोग भी दर्शन करते हैं, उस समय में परिमार्जन करके बैठें, तो उसके माध्यम से अपन जहाँ पर बैठ रहे हैं वहाँ के जो जीव हैं उनकी रक्षा होगी। तो इस प्रकार से ये समिति का भी पालन अपन कर सकते हैं। व्युत्सर्ग, जिसमें कि इसको प्रतिष्ठापना समिति भी बोलते हैं, कि मलमूत्र का क्षेपण प्रासुक जगह पर किया जाए। आप लोग भी ऐसा कभी व्रतों के समय में, चतुर्दशी के समय में जंगल में जाकर के जैसे साधु अपनी निहार का कार्य करते हैं, वैसा आप, आप भी करने का प्रयास कर सकते हैं। उसके माध्यम से आगे हमारे लिए भी साधु साध्वी बनने की भावना उसके माध्यम से जागृत कर सकते हैं। तो ये समितियों के माध्यम से भी आप जो पाप के संवर के लिए कारण होती हैं, यानी उसमें जिस प्रकार के रक्षण के भाव हैं वहाँ पर उसके माध्यम से जो पाप का आश्रव होता है, ये क्रियाएं कर रहे हैं लेकिन उन क्रियाओं के माध्यम से जो भावपूर्वक क्रियाएं होती हैं उनके माध्यम से जो पाप का आश्रव होता है उनका संवर होता है। गुप्ती जो है एक जगह पर यदि अपन स्थिर हो गए, काय गुप्ती हो गई, उसमें फिर अपने शरीर को चलायमान नहीं करना, इधर उधर नहीं देखना, ये काय गुप्ती। वचन गुप्ती, जिसमें कि मौन को धारण कर लेना, और साथ ही साथ में जहाँ यदि बोलना भी है तो अपन कड़वा अशुभ ना बोले। वैसे वो समिति के अंदर आ जाता है, लेकिन उसमें बोलने के जो भाव रहते हैं वो अशुभ ना बोलें, इस प्रकार के भाव वहाँ पर यदि अपने बने हुए हैं तो वो भी वो यहाँ पर वचन गुप्ती के अंतर्गत आ जाते हैं। निंदा के वचन ना हो, इस प्रकार से वचन गुप्ती का पालन। मनोगुप्ति जो कि सबसे कठिन होती है, मन में अशुभ का चिंतन नहीं करना, किसी का अहित का चिंतन करना अपध्यान कहलाता है। होता कुछ नहीं लेकिन पाप का अर्जन करने वाला होता है। यदि अपन उस समय में अशुभ का चिंतन नहीं करेंगे तो उस संबंधी पाप का संवर वहां पर होगा। एक प्रसंग में हवाई जहाज की जो फ्लाइट है वो दो घंटे लेट हो गई और जहां पर 140 लोग सारे के सारे वहां पर बौखला रहे हैं, फ़ोन कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, लेकिन एक व्यक्ति बिल्कुल शांत, ना तो उसने मोबाइल का प्रयोग किया और ना किसी से शिकायत की, ना कुछ, एक पुस्तक को निकाल करके बस उसी में जो है मशगूल। एक व्यक्ति उसको देख रहा है सारे लोगों को, और उसको समझ में आया कि चाहे जैसी परिस्थिति हो, अपने मन की प्रसन्नता अपने को नहीं खोना है, जैसा उसने संकल्प कर रखा हो, तो वो वहाँ पर उसकी मनोगुप्ति कहलाएगी। नहीं तो बाकी सारे लोग उसके माध्यम से परेशान हो रहे हैं। अपन उस समय में आकुल व्याकुल होंगे तो वहाँ पर असाता का आश्रव का कारण बनेगा। कई बार बनती हैं परिस्थितियाँ, कहीं भी आप जाते हैं, रेलवे स्टेशन पर भी कभी विलंब हो जाता है, कभी-कभी गाड़ी भी जहाँ पर ट्रैफिक में फंस जाती है वहाँ पर भी लोग परेशान होते हैं। चाहे जैसी परिस्थिति हो, अपने मन की जो है प्रसन्नता वहाँ पर बनी रहे, तो इसके माध्यम से मन में अच्छे भाव उस समय में यदि बने रहे तो उसके माध्यम से उन पापों से अपन संवर करने में समर्थ हो सकते हैं। केवल मुनिराजों का ही कार्य है ऐसा नहीं है, अपन भी अपनी भूमिका के अनुसार उनका पालन करके इस संवर प्रकरण में अपनी भी जो है वहाँ पर आगे आगे धीरे धीरे निरंतर वृद्धि कर सकते हैं। दस लक्षण धर्म का, जिनमें उत्तम क्षमा, मार्दव, आर्जव, शौच, सत्य, संयम, तप, त्याग, आकिंचन, ब्रह्मचर्य, जिनके बारे में आप लोग विशेष रूप से पर्युषण में सुन चुके हैं और हर बार आप लोग पूजा भी करते हैं, उनसे आप लोग अच्छी तरह से परिचित हैं। उन भावों का विचार भी, स्मरण भी यदि अपन करें तो उसके माध्यम से वहाँ पर जो पाप का आश्रय होता है उससे अपन वहाँ पर बच सकते हैं, संवर कर सकते हैं। बारह भावनाओं का चिंतन, आचार्य ज्ञान सागर जी महाराज कहते थे कि मूलतः बारह भावनाएं तो वैरागियों की हैं, लेकिन श्रावक भी इनका पाठ करते हैं। उनके लिए आचार्य ज्ञान सागर जी महाराज कहते थे कि उनके लिए तो मेरी भावना का पाठ करना चाहिए। और बारह भावनाओं का भी पाठ करते हैं तो केवल पाठ नहीं, राजा राणा छत्रपति बच्चे भी सीख जाते हैं, भगवान को भी सुना करके चले जाते हैं। और कई कई बार तो आचार्य श्री ने एक बार कहा था कि लोग कहाँ पर क्या बजाना चाहिए इसका ध्यान नहीं रखते। एक बार तो शादी के फेरे पड़ रहे थे और राजा राणा छत्रपति चल रहा था। एक बार जो है आहार में आचार्य श्री के कोई ने भजन सुनाया कि अनंत काल से खाया है कब तक खाओगे, ऐसा भजन जो है आचार्य श्री के आहार के बाद में सुनाया था। तो ध्यान नहीं रहता ना क्या उचित है क्या अनुचित है, इसका ध्यान नहीं रखते। तो बारह भावनाओं का चिंतन केवल जो है पाठ के रूप में नहीं, उनकी एक एक भावनाओं का चिंतन यदि अपन करें तो उसके माध्यम से वहां पर पाप का संवर होगा। अनित्य भावना, मकान बना रहे हैं लेकिन सोचें कि कोई भी चीज स्थिर रहने वाली नहीं है। अशरण, इस संसार में जब मृत्यु निकट आ जाती है तो कोई भी बचाने में समर्थ नहीं होता। कैसी कैसी परिस्थितियां बन जाती हैं। सागर में रेलवे क्रॉसिंग के इस पार जो है स्कूटर पर दो लोग बैठे हुए हैं, रुके हुए हैं अभी, क्योंकि अभी गेट बंद है। एक चील वहाँ पर अपने मुख में जो है पंजों में सांप को लेकर के आ रही है और उसका जो है वहाँ पर छूटना होता है, और वो स्कूटर पर बैठा हुआ व्यक्ति उसके पैर टिके हुए हैं, उसको वहाँ पर वो काटती है और वो थोड़ी आगे बढ़ती है, ला करके फिर उसको उठा करके लेकर के चला जाता है। यदि आयु कर्म अवसान हो गया है तो ऐसी स्थिति भी होती है, और आयु कर्म बलवान होता है तो ट्रेन के अंदर डिलीवरी हो गई, बच्चा जो है उस मोरी से निकल करके ट्रैक पर गिर गया, ट्रेन दो तीन किलोमीटर आगे चली गई और जब देखा तो वो बच्चा वहां पर खेलता हुआ, कोई चोट नहीं लगी उसको। चलती ट्रेन में एक व्यक्ति के लिए एक सरिया ऐसा घुस करके लगा, वहीं पर उसका मरण हो गया। चलती ट्रेन में बाहर की कोई चीज का सरिया ट्रेन के अंदर घुस करके लग गया। तो ऐसी जो है आयु कर्म जब नहीं रहता तो कोई भी बचाने वाला नहीं होता। ऐसी अशरण भावना, संसार भावना में चारों गतियों में जीव भ्रमण करता है। अनादिकाल से मैं भ्रमण कर रहा हूं, ऐसी भावना संसार भावना। एकत्व भावना जिसमें जीव अकेला जन्म लेता है, अकेला मरण प्राप्त करता है, अकेला ही सुख दुख को भोगता है। सुख को भोगने के लिए बहुत सारे साथी हो जाते हैं, दुख में कोई साथ नहीं देता। सुख के सब साथी दुख में ना कोई। ऐसी जो है स्थिति, इसका विचार करना, उस समय में विचार करोगे एकत्व भावना से पाप का संवर होगा। अन्यत्व भावना, कितने अच्छे शब्दों में भूधरदास जी ने, जहां देह अपनी नहीं तहां ना अपना कोई। तो यहाँ जब देह भी अपनी नहीं तो बाकी सब चीज़ें अपनी कैसी हो सकती हैं। केवल मान्यता में जीव सबको अपना मानता है। अशुचि भावना, शरीर अपवित्र है, इसको कितना भी नहलाओ धुलाओ ये पवित्र होने वाला नहीं। मंदिर जाना है, बिना नहाए नहीं जा सकते, इसलिए स्नान करेंगे। अशुचि भावना के साथ में केवल इसलिए शुद्धि के लिए स्नान कर रहे हैं, तो उस समय में वो क्रिया करते हुए भी वहाँ पर पाप का संवर हो सकता है। फिर आश्रव भावना भी अपन ने पढ़ी रहे थे कि कैसे भावों के माध्यम से हम पाप और पुण्य का आश्रव कर सकते हैं, उसमें बचना चाहें तो उन पाप से बच सकते हैं, क्योंकि शुद्धोपयोगी मुनि ही पाप और पुण्य दोनों से बच पाते हैं। अपने लिए तो एक किसी को चयन करना ही पड़ेगा, तो क्यों ना अपन पुण्य का चयन करें। बच्चा है, स्कूल से आया है, कहता है बाहर जाना है, उससे सामने रखा, या तो दूध पी करके जाओ या भोजन करके जाओ, यदि दोनों नहीं करके जाओगे तो बाहर नहीं जाने देंगे, तो वो एक का चयन करता है। ऐसे ही अपने पास में भी पुण्य पाप में से चयन करने का अधिकार है और अपन इसका अध्ययन कर रहे हैं तो इसके माध्यम से अपन पाप आश्रव से बचने का चिंतन वहाँ पर कर सकते हैं, तो उसके माध्यम से भी संवर होगा। फिर आश्रव अकेले को लिया है बारह भावना में, क्योंकि आश्रव और बंध में कोई विशेष अंतर नहीं है। इसके बाद में संवर भावना, संवर भावना के अंतर्गत ही अपन इसको पढ़ रहे हैं, कैसे जो है पाप कर्म का आश्रव होता है और अपने इन भावों के माध्यम से ही अपन उनका संवर करने में समर्थ हो सकते हैं। ये भावना संवर भावना और निर्जरा के लिए आगे अपन पढ़ेंगे, तप के माध्यम से निर्जरा होती है। और लोक भावना, ये लोक के जो कि पुरुषाकार है, किस प्रकार से कहाँ पर क्या अवस्थित है, ऐसा विचार करना ये लोक भावना। और बोधि दुर्लभ, सभी चीज़ें कितनी दुर्लभता से अपने लिए प्राप्त हुई हैं, उनकी दुर्लभता का चिंतन करके और उनका सदुपयोग करने की भावना मन में उत्पन्न होना, ये बोधि दुर्लभ भावना के माध्यम से संवर का कारण बनती है। और धर्म जो अहिंसा लक्षण वाला धर्म है, ये सर्वोच्च है, इस प्रकार की भावना ये धर्म भावना होती है। परिशय जय, बाईस परिचय होते हैं, इनका पालन जो मुनिराज करते हैं उनका चिंतन अपन इस समय में कर लें तो उसके माध्यम से भी संवर का कारण बनता है। क्षुधा, तृषा यानी पिपासा, प्यास को एक बार भोजन, एक बार पानी लेकर के ग्रीष्म ऋतु में भी और कई कई बार अंतराय हैं, उपवास हैं, उसके बाद में भी प्यास को सहन करते हैं। और हम लोग हमेशा पानी पीते रहते हैं, उस समय में पानी पीते पीते यदि मुनिराजों का ध्यान आ जाए, संवर के लिए कारण बन सकता है। कैसी भी शीत हो, बिना वस्त्रों के, बिना चटाई के भी मुनिराज जो है कैसे उस शीत को सहन करते होंगे।
शयन करते करते चेलना रानी के जहाँ बाहर हाथ रह गया है, ठंड में अकड़ गया है, अंदर करते करते वो कैसे सहन करते होंगे। सो रही है लेकिन मन में ऐसे भाव वहाँ पर हैं, उनका स्मरण है, तो वो भी संवर के लिए, यानी सोते सोते भी पापों से बचने का, रात में सोते सोते समय इसी प्रकार का चिंतन करते हुए यदि शयन करें तो रात में सपने भी उसी संबंधी आएंगे और उसी संबंधी जो है आगे आगे भाव बने रहेंगे। कई बार होता है रात में शयन करते समय जिस प्रकार के भाव करते हुए शयन करो और जब सुबह उठते हैं तो ऐसा लगता है कि अभी उसी की श्रृंखला चल रही है, बिल्कुल वही सुबह जो मतलब चार पाँच छः घंटे पहले जो सोचा था बिल्कुल वही अभी भी मन में भाव उस प्रकार के बने हैं। तो वो उस प्रकार के भावों के माध्यम से संवर जो है उस रात्रि काल में भी हो सकता है। उष्ण पहले गर्मी को भी कैसे सहन करते हैं, फिर दंश मशक। एक बार आचार्य श्री के साथ में ब्रह्मचर्य अवस्था में विहार कर रहे थे, महावीर जयंती के लिए विहार हो रहा था, खुली जगह पर थे आचार्य श्री, बाकी सभी साधु कहीं पर और थे, और खुली जगह मच्छर जो है वहाँ पर थोड़ी देर में आ गए। बाहर का कितना भी कोई उपचार कर लो कोई कार्यकारी नहीं होता। और आचार्य श्री ग्यारह बजे ही सामायिक करने बैठ गए, क्योंकि जब नींद आ नहीं रही है तो फिर काय को समय बर्बाद करें। ग्यारह बजे रात से ही वो बैठ गए। एक पंक्ति जिसमें सो ना सके रात भर सुन मच्छरों की धुन, और नींद भरी आंखों में ना हो उठने का मन, ना हो नींद का गुलाम राही चलते जाना रे। ऐसा नहीं अब रात में नींद नहीं आई है तो सुबह की सामायिक नहीं करना है, वो सामायिक तो करना ही है। तो इस प्रकार से ऐसे जो हैं दंश मशक परिचय को जो सहन करते हैं उनके बारे में चिंतन करना। एक और प्रसंग अभी ऐषणा समिति संबंधी, एक बार आचार्य श्री के साथ में आहार के लिए हम गए थे और ब्रह्मचारी अवस्था में एक कोई कीड़ा आचार्य श्री के पीठ पर चल रहा था और किसी ने बाद में हमको बताया, अब आचार्य श्री जब वहाँ पर बैठे तो वो कीड़ा जो है पात्र में <laughs> चला गया, हाथ पर आया होगा वो कपात में चला गया। अब श्रावक, आचार्य श्री ने इशारा किया, श्रावक लोग करने लगे तो आचार्य ने सबको रोक दिया, उनको मालूम है इन लोगों का कोई भरोसा नहीं क्या कर दें। तो आचार्य श्री ने हमारी तरफ इशारा किया और फिर हमने उसको जो है वहाँ से निकाला। आहार के पहले की बात थी। तो ऐसी इतनी सावधानी रखते हैं, वो समिति के अंदर देख रहे थे, प्रसंग याद आ गया तो साथ साथ में देख लिया। नग्नता, नग्न होकर के विकारों से रहित होना। अरति, कैसी भी परिस्थिति हो उसमें मन में विकार भाव नहीं उतना। जगह देख करके कई बार होता है कि अरे कैसी जगह है, ऐसे भाव मन में नहीं लाना, ये अरिति परिचय है। स्त्री परिचय, स्त्रियों के लिए पुरुष और पुरुष के लिए स्त्री, इनसे कभी भी प्रभावित नहीं होना। चर्या, चलते हैं पैदल, उसके माध्यम से गाड़ी आदि का स्मरण नहीं करना। एक आसन में बैठते हैं, आप लोग भी आसन लगा करके बैठते हैं, उस समय में वहाँ पर हिले नहीं, उसमें एक ही आसन में बैठे रहें तो वहाँ पर जैसे ही अपना शरीर हिलता है तो वहाँ पर कोई ना कोई जीव संपर्क में आते हैं, उनसे जो पाप से जो उस समय में संवर होगा। शैया शयन करते हैं उस समय रूखा सूखा जैसा भी जगह हो वहाँ पर शयन करते हैं। कभी छोटी भी शैया रहती है, पैर नहीं फैल रहे हैं, जैसे आप लोग भी जब ट्रेन में बाजू की साइड मिल जाती है तो कई लंबे लोगों को परेशानी होती है, तो ऐसी स्थितियाँ होती है उस समय में भी वहाँ पर समता के भाव बनाए रखना, उसके माध्यम से भी जो है संवर होता है। आक्रोश, विहार कर रहे हैं रास्ते में कोई भी कुछ बोल सकता है, में उसके प्रति कोई आक्रोश के भाव उत्पन्न ना होना यह आक्रोश परिचय कहलाता है। कोई मार भी दे तो उसके प्रति भी वहाँ पर विकार भाव उत्पन्न नहीं होना, ये बध। कभी भी मांगने के भाव नहीं होना, कुछ दे दो हमारे लिए, इस प्रकार की जो है याचना परिचय। अलाभ, जिसमें आहार की प्राप्ति नहीं हुई है उसमें भी मन में कोई विकार उत्पन्न नहीं होना। रोग, शरीर में रोग हो जाने के बाद में भी उसको समता के साथ में सहन करना। तृण स्पर्श, कांटे आदि भी चुभ जाते हैं, उनमें भी वहाँ पर समता के साथ में उनको सहन करना, ये भी संवर के लिए कारण होता है। मल, शरीर का स्नान नहीं करते, शरीर के ऊपर बहुत सारे जो धूल आदि के माध्यम से मैल जम जाता है, फिर भी उसमें ग्लानि के भाव उत्पन्न नहीं होना। सत्कार पुरस्कार, कोई सम्मान नहीं करता तो उस समय में भी मन में खेद उत्पन्न नहीं होना। प्रज्ञा, जिसमें बहुत ज्ञान होने के बाद में भी अहंकार नहीं करना। अज्ञान, बहुत प्रयास करने के बाद में भी ज्ञान नहीं हो पाता, फिर भी मन में मलिनता नहीं लाना। श्रावक लोग भी इसके बारे में विचार करके अपने भी पुरुषार्थ करें, उसमें भी सफलता नहीं मिले तो मन में खेद उत्पन्न ना हो, उसके माध्यम से भी संवर का कारण बनता है। अदर्शन, ना दर्शन इति अदर्शना, आचार्य सिंह ने एक बार ऐसी व्याख्या भी की थी कि अन्य मत से प्रभावित नहीं होना, ये भी जो है अदर्शन, यानी मिथ्यात्व के भाव उत्पन्न नहीं होना। इसके बाद में है चारित्र। चारित्र में जहाँ सामायिक चारित्र होता है, सब में सिद्ध जैसी आत्मा है, ये सामायिक चारित्र जहाँ मुनिराजों का होता है। आप लोग सामायिक करने बैठते हैं उस समय में समता सर्वभूतेषु, सभी प्राणियों के प्रति समता का भाव। छेदोपस्थापना, जहाँ पर कोई दोष लगते हैं उनका प्रायश्चित लेकर के पुनः स्थापना होती है, वो छेदोपस्थापना। परिहार विशुद्धि ऐसा चारित्र होता है जिसमें मुनिराज तीर्थंकरों के पादमूल में अध्ययन करते हैं और फिर उनके लिए सभी जीवों का स्थान ज्ञात हो जाता है। वो कहीं पर भी रुकते नहीं है, प्रतिदिन उनका विहार चलता है, वो परिहार विशुद्धि। सुख सांप्राय दसवें गुणस्थान का चारित्र होता है और यथाख्यात चारित्र जब पूरी कषाएं समाप्त हो जाती हैं, आत्मा की जो निर्मल परिणति रहती है, वो यथाख्यात चारित्र होता है। इस प्रकार से संवर के, भाव संवर के इतने सारे भेदों का यदि अपन प्रतिदिन पाठ भी कर लें, उनका ध्यान कर लें, तो उसके माध्यम से उतनी देर अपना वहाँ पर संवर की भूमिका रहेगी। इसलिए अपने लिए जहाँ तक बन सके संवर का प्रयास करना चाहिए।
अक्षर पद मात्रा से दूषित वचन अगर ममहीन रहे, और प्रमाद कषाय के वश में सम्यक अर्थ विलीन किए। जिन वाणी माता मेरी उन सब त्रुटियों को क्षमा करें, दे आशीष शीघ्र हम सबको केवल लब्धि रमा मिले। प्राप्त हमें हो बोधि समाधि परिणामों की शुद्धि हो, निज आत्म उपलब्ध हमें हो शाश्वत सुख की सिद्धि हो। चिंतित वस्तु दात्री माता चिंतामणि उपमा भाति, करो वंदना पूर्ण विनय से चरण रखूं मैं ये पाती। कर जिन वाणी स्तुति तन की ममता टार, महामंत्र का जाप अब सभी जपें नभ बार।